नमस्कार समचार प्रस के वोट एक्सप्रेस का काफिला पहुँच चुका है गांधी समाधी पर लेकिन चौकियमत ये गांधी समाधी दिली का राजगाट नहीं है बलकी ये रामपुर की गांधी समाधी है और मेरे ठीक पीछे जो समाधी है इसमें दिली के अलावा राष्टर पिताब महात्मा गांधी बापु की असली अस्तिया रखी हुई है ये इतिहास भी बड़ा दिल्चस्प है कहा जाता है कि जब महात्मा गांदी की हत्या हुई थी 30 जनवरी 1948 को तब पूरे देश में दुख की लहर छा गई थी नवावी आदेश पर 31 जनवरी को रामपूर रियासत के तमाम कार्याले बाजार सिक्षन संस्थाएं वो मनुरंजन अस्थल भी बंद रहें 13 दिन तक सरकारी शोक मनाने का हुक्म हुआ दो परवरी को दिल्ली में बापू का अंतिन संस्कार किया गया तब रामपूर के नवाव के विशेश अनुरोद पर महात्मा गांदी के बेटे ने बापू की अस्थिया रामपूर के नवाव को दिया और फिर रामपूर के नवाव ने विशेश ट्रेन के जरिये महात्मा गांदी बापू की अस्थियों को लाकर यहां चांदी के बरतन में दफन किया एक चांदी के बरतन में महात्मा गांदी बापू की इस्तिया दफन है दूसरी चांदी के बरतन में यहां पर रामपूर का इतिहास और रामपूर के नवाभी खांदान का इतिहास यहां पर दफन है तो हम यहां से रामपूर में महात्म प्रावी मिजाज किस तर्व जा रहा है रामपूर पे गांधी समाधी पे तमाम लोग हमारे साथ मौजूद हैं उसे हम बाचीत करेंगे चुराव आने वाला इस पर जब वोट डालने जाओगे आप तो सबसे बुड़ा मुद्दा क्या होगा दिमाग में संद्र मुद्दा होगा हमारा कारूबार का रामपूर में बहुत बरबादी होई हैं लोगे कारूबार फिले गए हैं तुकाने मकान मजार लोग तोड़े गए हैं उसका हमें बद्दा लेना है इसमार आप चुनाब में बोट डालने जाओगे तो क्या सोचकर वोट करोंगे किसको करोंगे इंटेक्रामी कारणावाई बंध हो रामपूर की अवाम के साथ ब्रोजडाल के मसले होते हैं यहाँ घरेजवेट अपोज गरेजवेट लो रक्षान चला रहते हैं यह में जोता है इसका भी रोग करें में साबन सकता है तो किसको इस पर चुनाल जितवाने का सोचा आप लोगों ने बहुत जान समाइट पार्टी तबसे बदा जो है तीन सो साड़े तीन सो मगान तोड़े गए उनकी जगा नाजाइज इसकूल बनाए गए यह विकात है लोग ग्रेजवेट पोस्टेजवेट लख्षान चला अब तमाम लोग कहरें कि तोड़े गए तोड़े गए सपा का नाम ले रहें लेकिन उस आदमी का नाम लेने से डर रहें कि आप लोग। मैं आजम दिन aजम इनकिता है। छायरा हमारे साहब करें। इस बार बहुत जोश है। और जोश इसलिए हैं कि हमारे उत्तर परदेश में जो मुख्य मंत्री हैं। उसकार पर और आजम खासाब के कहाड़त पर इस बार यह ओओम ऐसा जोश है कि उम्दा से जादा जो उमीर से जादा सीटा आएंगी और रामपूर के अंदर तो शिक्षा का जो दीब जलाया इनिवस्टी के नाम पर वो एक अपने आप में एक एतिहासी के काम इस बार जब चुनाब में बोट डालने जाओगे तो क्या सोच के बोट करोगे किसको करोगे लेकिन अभी जो यहां का रोजगार है डवलमेंट कुछ नहीं कोई इंडस्टी नहीं हुए कुछ भी देरे देरे सारी बंद होती चली जा रही है हम लोग रामपूर के मिस्टन गज मार्केट में पहुंच गए है एक दुकान के बाहर हम लोग खड़े हैं तमाम लोग ग्रांक और दुकांदार इन सबसे हम बात करेंगे और इन से जाने की कोशिश करेंगे कि इनके दिमाग में क्या कुछ चलना है चुनाबी फिज़ा को लेकर और क्या मुद्दा सबसे बड़ा रामपूर की जनता के लिए इस बार विधान सबाद चुनाब में रहने वाला है इस बार जब चुनाब में बोट डालने जाओगे तो सबसे बड़ा इशू आपकी दिमाग में क्या चलना होगा कि इस इशू पर मुझे बोट करना है इस पॉलिटिकल पार्टी के लिए जो विकास कर रहा होगा इसको पर बोट करना है कि कौन विकास करेगा कौन नहीं करे करें कि विकास होगा अगर दिल्ली और लटनों में एक सरकार होगी राउल गांदी विकास की बात करें किसके मॉडल पर आपको ज्यादा वरोसा है कौन सबस्यादा गरीबों की हेल्फ कर रहा है मैलाओं की या रामपूर के विकास के लिए या उत्तर पर दिल्ली कौन ऐसा है जिसके पास विकास कर रही है वरीबों के लिए भी हेल्फ कर रही है कौन सबसे अच्छी सरकार उत्तर परदेश के लिए हो सकती है आपके एसाब से सबसे अच्छा पॉलिटीशन कॉल लगता है तब की बाते सुनकर तो अच्छा ही लगता है लेकिन जो हमारी लिए आज यह कर रहे हैं तमाजबादी सरकार कर देए हम ही यह अच्छा लगता है तमाजबादी सरकार दुकांदार भी हमाएं साथ मौजूद है लोट बंदी के बाद यह कहा गया कि दंदा मंदा हो गया सब लोगों ने मोजी जी के आलोचना करी अब क्या नॉर्मल सी आई है या इस्टिती वैसी खराब है नॉर्मल तो नहीं है लेकिन फिर भी बेतार है पहले थे ठीक है तो फिर तक लोगों पैसा नहीं मिलता था जब तक लोगों प्यारा परिशान थे इसको जिताएंगे आप जिसे लाइट हो यह सब चीजी मिलने लाइट है पानी है विकास हो रहा है आप जब बोड देने जाओगे तो सबसे बड़ा इशू आपके समाजबादी पाटी की दरस्के तो आगे भी उनी को मौका दें गया है वहारे रामपूर की मिलनक विदान सभा में हम पहुंच गए हैं और तो फ्लोकों से बातशीत करेंगे तो इस बार किसको बोड करोगे क्यों करोगे आति देंगेस्वा बहां जी को बोड करों बहां ज प्राव आने वाले हैं जब इस बार बोड डाले जाएंगे तो किये तो क्या सोचकर वोड करेंगे किसको करेंगे विकास भाया है उसके लिए बोड करेंगे और अच्छे इंसान को करेंगए जो सबको साथ लेकर चलता हो वह मानिया अखिली जी है किसको सोचा है किसको बोट करोगे जो बिकास करेगा उसके लिए वोट लिए जाएगा किस पर बरोसा है वरोसा तो बाजया पत्ते ऑस rum प्रदेश को बोट डालोगे और क्यों करोगे चार बार देश को लेंड लगा दिया तो इनको बोट देढे हम हाथी को बोट देढ़े हम साब बहेंजी मोख मंतिर बनेगी चालेश बात अपने पास रखे वेई हिनको क्या को यादमों को देढ़ेंगे हम तो साब भैंजी को बोट देनेगे जो राश्च्ट ही राश्चहित में होगा यह बीजेभी के लिए सबसे अच्छा मौटा है प्रण के जिताने का मेलक विदान सभाव में तमाम लोग हमारे साथ है बातशीट करने के लिए आप से जाने के बढ़ा किया सोचा है इस बार किसको जिता रहे हो वाज़वादी को जाना है इस बार वोट डालने जाओगे तो सबसे बड़ा प्रदेश का मुख्यमंतिरी बने हैं जब चुनाब में वोट डालने जाओगे वेंगा बटन दबाने तो क्या सोच के वोट करोगे किस को वोट करों मेरे घर में परिवार में नभे वोट हैं, नभे बीजीपी को दूँगा, कहने को हम ऐसी बर्ग में आते हैं, कहते हैं कि मायवती जी हैं, मायवती जी की उसमें आते हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, मैं तो बीजीपी को सपोर्ट करूगा यह मोटर की दुगान है, रेडियो और टर्जिस्टर की दुगान, भई आप चुनाव आने वाला है, तो क्या सोचा है चुनाव को लेकर, किसको वोट करोगे और क्यों करोगे? पाजपा को वोट करोगे। आप जब वोट डालने जाओगे तो क्या सोच के वोट करोगे? किसको वोट करोगे? नोट बंदी करती है, पीजपी ने तो सबका नुकसान करती है, वो सब मायवती और ये राउल गांधी और अगलेज ज्यादब कह रहे। नहीं तो इससे तो फायदा होगी है, कभी तो पिरसानी एक दिन आयती है, तो सब दिन फुरू दरी देगी मोबाइल के एक शॉप है, सिम बेशते हैं, मोबाइल बेशते हैं, चुनाव आने वाला है, तो क्या सोचा है इस बार, क्या सोच के वोट करोगे, किसको करोगे पिज़े भी कोई वोट करते हैं हम तो, मोधी के साथ हैं ये साडियों की एक शोरूम है रामपूर में, यहां पर भी हम जो तमाब लोग हैं उनसे बातचीत करेंगे, एक बड़ा शोरूम है रामपूर का साडियों का और ये कहा जाता है, कुछ रादियतिक पंडित कहते हैं कि नोट बंदी एक बड़ा मुद्धा बनने जा रही है और जिस तरह से सबाजवादी पार्टी, बसपा, राहूल गांदी, तमाम लोग नोट बंदी को लेकर धानमत्री पर तीखा हमला बोलते रहे, तो यहां हम ज यहां सा नेता और पॉलिटिकल पार्टी है, जो यूपी के लिए बहुत बेतर होगी, क्योंकि आपकी राय, आपकी बती जी भी मानेगी, तो इस समय जो गवर्मन्ट यूपी में चल रही है, लगवक देखा जाए तो यूपी में सही चल रही है, अगर जीत भी जाती है, प्रॉब्लम नहीं है, अब जब चुनाव आएगा विधान सभाका, तो नोट बंदी क्या मुद्दा होगा आप लोगो के लिए कोई और मुद्दा होगा, हमें पहले भी दिक्कत नहीं होई और यूपी नहीं है, कैशलेस, हमारे पास पहले से सुविदाओ कलब यही पेट विपाई वर्ग की समस्या बताई, पहले यह कहा गया कि एक सेक्शन कहा रहा था कि नोट बंदी को लेके विपाई वर्ग नाला जाए, अब आप कहने नोट बंदी क्यों मुद्दा नहीं है, तो क्या विकल्प है कि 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 सरकार इस्टर प्रॉदिस पर आनी चाहिए, जो आ प्रॉदिस पर रामपूर में पिशाशन गुंडे और बंदवाशों के साथ रहा है, किसी की कारवाई नहीं करता, कोई एफाया लिखाने जाता है, तो उसकी एफाया पर कारवाई नहीं होती, खुले हम चोड़ी टेकेदी हो रही है, दुकावनों पर मार्वीट हो रही है जो पर कुंडे खुले हम गुमते हैं, कोई पकल खकर नहीं होती है, और बीज़ेपी के सरकार आना चाहिए, हम इस फेफर में हैं तो मैं समाजवाधिक पार्टी को करूँ जो पर काफी हद तक हमारे रामपूर की साफस्वत्राई, कारोबार यह अच्छा दिया है, तो इस वही से मैं समाजवाधिक पार्टी को साथ हूँ रामपूर के अमबेटकर पार्क में हम लोग मौजूद है और प्रधान मंत्री रहते हुए, एचडी देव गौडा साहब ने इस पार्क का उदगाटन किया था, वो रामपूर आये थे और तमाम लोग पार्क में हमारे साथ मौजूद है, इनसे हम जानने की कोशिश बात दूसरी रिष्टा चार और गुंडा राج जो है, उसे जो खतम करेगा उसको उसको बोड करेगा। मुझे तो समझ में आता है अब तक जो सासन देखा है तो मुझे लगता है कि मायवती गुंडराज जंकुस लगाएंगी क्या सोचके वोट करोगे किसको करोगे मायवती कि भेन मायवती जी वो यू वो दलीदो की मसिया हैं हरकम बही करवाती है बाबा वोट डालते हो आब यम hell बीजियोदो किसको डलोगे हम तो बूधि के में मार्केट पे हम लोग मौजू रहें और तमाम दुकानदानों से लोगों से मारी बात सीट जाड़ी है किसको वूर देने का सोचा है और क्यूं सर यहां जो बहुत पहले से शिक्षा का भाव रहा है, शिक्षा के छेतर में बड़ा काम हुआ है, यहां लोग देख रहे हैं कि अगिलेज सरकार ने बहुत बड़ा काम किया है, इस वहीं से अगिलेज को ही वोड जाएगे, आप जब वोड डालने जाओगे, क्या सोच के वोड करोगे, मोडी जी के नाम पे वोड द जाओगे, तो क्या सोच कर वोड डालोगे? अगिलेज सर्प्रदेश के एक और जिले के वोड़ों के मिजाद से रूबरू करवाएंगे, फिलाल मुझे और मेरे कैमरापरसन विनोच चौदरी को दीजिए इजाज़ाद, देश और दुनिया की बाकी खबरे जानने के लिए देखते रहे है, समचार प्लस